मैं स्लाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम से आज की पांच बड़ी खबरें आपको दिखा देए जिस तरह से एंडिये को पूर बहुमत मिलता बताया जा रहा है कि एक बार फिर नरेंद्र मोधी की सरकार बनेगी और नरेंद्र मोधी भारत के दुबारा प्रधान मंत्री बनेंगे इस पर पस्टीम बंगाल की ट्रीमोड कांग्रेज की सुप्रीमो ममता बनेरजी ने एक मुंबई एयरपोर पर CISF ने तसकरी की कोशिश करने वाले दो लोगों को नाकाम कर दिया है। उस्मान गनी मुहमत और अदम मुहमत के पास से CISF ने विदेशी नगदी परामत की है। ये दोनों विदेशी लाखों रूपे नगदी के साथ आदिस अबाबा जाने का प्रयास कर रहे थे। मगर CISF ने इन दोनों को कश्टम के हवाले कर दिया है और आगे की जाश की जा रही है। दच्छल अफरेका के स्पोर्ट परचार में जुटे हॉलिवूड के स्टार और नाल सोरेंगर को एक वेक्ति ने पीछे से लात मार दी है। ये वीडियो सोसल मीडिया में तीजी के साथ वाइरल हो रहा है। इसके इलामा आरनाल्ड ने भी इस वीडियो को अपने ट्वेटर हैंडल से शेर किया है और हमलावर को पुलिस के हवाले कर दिया गया है। सोसल मीडिया के जरिये मुंबई के कमपनी के सीओ चौसट वर्सिये सुरेंदर कुमार को एक लड़की ने हनी ट्रेप में फसा कर किड्नेप कर लिया और 30 लाक रुपय की मांग की। मगर इसकी जानकारी जब मुंबई पुलिस को लगी तो पुलिस ने जाल बिछा कर इन्हें फसा कर गिरफतार कर लिया है। इनमें एक महिला सहित दो यूवक भी गिरफतार हुए। मुंबई के सिवरी कोली बाड़ा निवासी राजु सोलंकी 20 वर्षी ने एक साप को रास्ते से हटाने की कोशिश कर रहा था। उसी दवरान साप ने राजु सोलंकी को कट लिया, अनन फानन में राजु सोलंकी को के इम स्पताल ले जाया गया। मगार राजों की जान नहीं बच सकी उसकी मौत हो गई तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहार टांग से